नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
कोरोना की तीसरी लहर से निपटने की तैयारी। कोरोना की तीसरी लहर की आशंका को देखते हुए रांची जिले में तैयारी की समीक्षा की गई। बता दें, उपायुक्त छवि रंजन की अध्यक्षता में जिला स्तरीय कोविड टास्क फोर्स की बैठक में कोरोना की तीसरी लहर की आशंका को देखते हुए कोविड अस्पतालों में तैयारी पूरी करने का निर्देश दिया गया। उपायुक्त ने कहा कि सभी कोविड अस्पतालों को फंक्शनल करें। अस्पतालों में डॉक्टर्स, नर्सेस, पैरामेडिकल स्टाफ आदि की प्रतिनियुक्ति को लेकर उपायुक्त ने संबंधित पदाधिकारियों को दिशा निर्देश दिया। वहीं लॉजिस्टिक और एम्बुलेंस की आवश्यकता को लेकर सिविल सर्जन को भी निर्देश दिया गया। मौसम विभाग के अनुसार राज्य के दक्षिणी तथा मध्य क्षेत्र में 29 और 30 सितंबर को भारी बारिश हो सकती है। ऐसा बंगाल की खाड़ी में आ रहे तूफान गुलाब की वजह से हो रहा है। गुलाब तूफान का असर उड़ीसा में दिखने लगा है। बता दें, गोपालपुर में तूफान टकराया और बारिश शुरू हो गई है। इसके 29 सितंबर को पश्चिम बंगाल के तटीय इलाके में पहुंचने की उम्मीद है। इसी वक्त यह झारखंड में भी असर दिखने लगेगा। भारत बंद का झारखंड में मिला जुला असर। नए कृषि कानूनों के खिलाफ किसानों के आह्वान पर भारत बंद का झारखंड में मिला जुला असर देखने को मिला है। बता दें, बंद के समर्थन में झारखंड के कई जिलों में प्रदर्शन हुआ। झामुमो, कांग्रेस, राजद और वाम दल समेत कई संगठनों के कार्यकर्ताओं ने सड़क पर उतरकर कृषि कानूनों को वापस लेने की मांग की। इस बीच धनबाद में भाकपा माले समर्थकों ने पहाड़ी गोड्डा के पास सिंदरी धनबाद पैसेंजर ट्रेन को रोक दिया। वहीं बोकारो में बरवाअड्डा स्थित जीटी रोड के पास चौक को बंद समर्थकों ने जाम लगा दिया। सहायक पुलिसकर्मी अनिश्चितकालीन धरना पर बैठे। झारखंड के 12 जिलों में संविदा पर बहाल हुए 2500 सहायक पुलिसकर्मी को काफ़ी प्रयास के बाद भी रांची पुलिस मोराबादी पहुंचने से नहीं रोक पाई। बता दें, राजधानी पहुंचने वाले पथ पर बैरिकेडिंग कर देर रात से ही काफ़ी संख्या में पुलिस बल के जवानों की तैनाती की गई थी, लेकिन इसके बाद भी सहायक पुलिसकर्मियों को रोकने में रांची पुलिस पूरी तरह से विफल साबित हुई। एसएसपी और सिटी एसपी समेत पूरा पुलिस महकमा सहायक पुलिसकर्मियों को मोराबादी पहुंचने से रोकने के लिए दिन रात रणनीति बनाते रहे। संविदा पर बहाल सहायक पुलिसकर्मी अपनी मांगों को लेकर मोराबादी पहुंच चुके हैं। वे अनिश्चितकालीन धरना पर बैठ गए हैं। दीपक प्रकाश बोले, भारत बंद रहा सुपर फ्लॉप। झामुमो, कांग्रेस, राजद एवं अन्य राजनीतिक दलों द्वारा भारत बंद का आह्वान किया गया था, मगर यह पूरी तरह सुपर फ्लॉप साबित हुआ। देश की जनता ने विरोधियों को मुंहतोड़ जवाब देते हुए जता दिया कि जनता पूरी तरह से देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ है। पूरे देश में भारत बंद बुलाया गया, मगर हरियाणा, पंजाब और दिल्ली को छोड़कर देश के अन्य राज्यों में इसका प्रभाव नहीं रहा। राजनीतिक दलों के कार्यकर्ताओं के अलावा किसान, नौजवान, दुकानदार एवं समाज के अन्य वर्गों ने बंद में भाग नहीं लिया। ये बातें भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सह सांसद दीपक प्रकाश ने कही।
मोराबादी और राजभवन के आसपास निषेधाज्ञा लागू। सहायक पुलिसकर्मियों के आंदोलन को देखते हुए रांची जिला प्रशासन ने मोराबादी मैदान और राजभवन के 100 मीटर के दायरे में निषेधाज्ञा लागू कर दी है। जिला प्रशासन के अनुसार कोरोना से बचाव एवं संक्रमण को देखते हुए खुले स्थान एवं हॉल में 100 से अधिक लोगों के जमा होने पर रोक है। किसी प्रकार की रैली, जुलूस पर भी प्रतिबंध लगाया गया है। बता दें, सहायक पुलिसकर्मियों ने राजभवन और सीएम आवास का घेराव करने और धरना प्रदर्शन करने की घोषणा की है। इससे शांति भंग होने एवं विधि व्यवस्था की समस्या उत्पन्न होने की आशंका है। इसे देखते हुए एसडीओ दीपक दुबे ने निषेधाज्ञा लागू करने का आदेश जारी किया है। निषेधाज्ञा अगले आदेश तक जारी रहेगी। आदिवासियों को जीवन में अब एक बार जाति प्रमाण पत्र बनेगा। झारखंड के आदिवासियों का जीवन में अब एक ही बार जाति प्रमाण पत्र बनेगा, उन्हें बार बार इसे बनाने की आवश्यकता नहीं होगी। जनजातीय भाषा के संरक्षण और विकास के लिए अलग अलग क्षेत्रों में क्षेत्रीय और जनजातीय भाषा की पढ़ाई प्राइमरी स्कूल से ही शुरू की जाएगी। आदिवासियों की जमीन को गैर आदिवासियों ने जमाबंदी करा ली है। इस मामले को देखने के लिए एक उप समिति का गठन किया है। इन प्रस्तावों पर झारखंड ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल ने सोमवार को अपनी स्वीकृति की मुहर लगा दी है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में प्रोजेक्ट भवन में करीब पौने चार घंटे तक चली मैराथन बैठक में कई प्रस्तावों को मंजूरी दी गई। झारखंड में जाति आधारित जनगणना बनेगा बड़ा मुद्दा। जाति आधारित जनगणना को सत्तारूढ़ गठबंधन झारखंड में बड़ा मुद्दा बना सकता है। बता दें, रविवार को नई दिल्ली में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात के बाद इससे लेकर तैयारी तेज हो गई है। हालाँकि केंद्र ने स्पष्ट कर दिया है कि यह संभव नहीं है, लेकिन इस मुद्दे पर केंद्रीय गृह मंत्री से मुलाकात करने वाले शिष्टमंडल में भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश की भागीदारी राजनीतिक गलियारियों में चर्चा का विषय बनी हुई है। बता दें, भाजपा में सुगबुगाहट इस बात को लेकर है कि जाति आधारित जनगणना पर केंद्र सरकार का स्पष्ट रुख के बावजूद भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सर्वदलीय शिष्टमंडल का हिस्सा बने। आदिवासी जमीन पर कब्जे की होगी जांच। जनजातीय परामर्शदात्री परिषद की बैठक में आदिवासियों की जमीन पर अवैध तरीके से हुए कब्जे समेत जनजातीय हितों से जुड़े अन्य मसलों पर गंभीरता से मंथन किया गया। झारखंड जनजातीय परामर्शदात्री समिति यानी झारखंड ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल की बैठक में यह जानकारी दी गई। मुख्यमंत्री इसकी समीक्षा कर रहे हैं। इसके अलावा आदिवासियों की जमीन पर गैर आदिवासियों द्वारा अवैध कब्जे किए जाने के मामले में सभी उपायुक्तों से रिपोर्ट तलब की गई। बैठक में राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ने यह जानकारी दी है। झारखंड में कोरोना के चार नए केस मिले हैं, जो रांची से दो, बोकारो से एक और खूंटी से एक शामिल हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या उनासी है। भारत में चौदह हज़ार नौ सौ दो नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या दो लाख चौरासी हज़ार साठ है।
झारखंड में एक्टिव केस इस प्रकार हैं: रांची तैंतालीस, पूर्वी सिंहभूम तीन, हजारीबाग एक, बोकारो पाँच, धनबाद दो, रामगढ़ जीरो, पश्चिमी सिंहभूम एक, कोडरमा जीरो, पलामू जीरो, देवघर एक, गुमला जीरो, गिरिडीह जीरो, लातेहार जीरो, खूंटी दो, सरायकेला खरसावां तीन, सिमडेगा जीरो, गढ़वा जीरो, लोहरदगा तीन, चतरा चार, गोड्डा जीरो, जामताड़ा दस, साहेबगंज एक, दुमका जीरो, पाकुड़ में जीरो मरीज एक्टिव हैं। मुख्यमंत्री चतरा ग्रिड का एक अक्टूबर को करेंगे उद्घाटन। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन एक अक्टूबर को चतरा ग्रिड सब स्टेशन और चतरा लातेहार संचरण लाइन का उद्घाटन करेंगे। बता दें, पहले यह कार्यक्रम 29 सितंबर को निर्धारित था। जानकारी के अनुसार इसमें बदलाव करते हुए एक अक्टूबर का समय तय किया गया है। लगभग 190 करोड़ की लागत से तैयार चतरा ग्रिड और संबंधित संचरण लाइन के शुरू होने से इटखोरी, गिद्धौर, मयूरहंट, हंटरगंज, कान्हाचट्टी, कुंदा, प्रतापपुर, ढांडा, बरही, सिमरिया आदि प्रखंडों को सीधे तौर पर पूर्व गुणवत्तापूर्ण निर्बाध बिजली आपूर्ति का लाभ मिलेगा। इस दौरान मुख्यमंत्री के साथ श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता, सांसद सुनील कुमार सिंह और विधायक किशुन कुमार दास मौजूद रहेंगे। झारखंड में उनचालीस प्रतिशत लोग खाते हैं तंबाकू, लड़कियों को भी लुभा रही कंपनियाँ, मंत्री। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि तंबाकू कंपनियाँ अपना व्यापार बढ़ाने के लिए लोगों को अपनी ओर आकर्षित कर रही है। वे अब लड़कों के साथ साथ लड़कियों को भी इसका प्रचलन बढ़ाने की ओर कार्य कर रही है। यदि महिलाएँ तंबाकू का सेवन करती हैं तो उनका स्वास्थ्य तो प्रभावित होगा ही, आने वाले बच्चों पर भी उसका बुरा असर पड़ेगा। तंबाकू के इस्तेमाल से मुक्ति के लिए उनके बीच जागरूकता फैलाकर और सरकार द्वारा बनाए गए नियमों का सख्ती से पालन कराकर रोकथाम किया जा सकता है। वे राज्य तंबाकू नियंत्रण कोषांग एवं सीड्स द्वारा रांची के नामकुम में आयोजित कार्यशाला में बोल रहे थे। बता दें, श्री गुप्ता ने बताया कि झारखंड में तंबाकू इस्तेमाल करने वाले का आंकड़ा 50 प्रतिशत से घटकर अड़तीस पॉइंट नौ प्रतिशत हो गया है, लेकिन यह आंकड़ा अभी भी देश के आंकड़े अट्ठाईस पॉइंट छः प्रतिशत से काफ़ी अधिक है। झारखंड में पुलिस नक्सली मुठभेड़, बच निकला दिनेश गोप। झारखंड के खूंटी जिला से सटे पश्चिमी सिंहभूम जिला के गुदड़ी थाना क्षेत्र में पुलिस नक्सली मुठभेड़ हुई। मुठभेड़ में खूंटी जिला की पुलिस भी शामिल है। बताया गया कि पीएलएफआई उग्रवादियों के साथ पुलिस की मुठभेड़ हो रही है। हालाँकि पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप एक बार फिर पुलिस की गिरफ्त से बच निकला है। जानकारी के अनुसार पश्चिमी सिंहभूम के गुदड़ी थाना क्षेत्र के बांदू पंचायत के टेमना गाँव में पुलिस व प्रतिबंधित नक्सली संगठन पीएलएफआई के उग्रवादी के साथ मुठभेड़ हुई।
स्पीड पोस्ट के माध्यम से घर पहुंचेगा मतदाता पहचान पत्र। मतदाता पहचान पत्र पाना अब और भी आसान हो गया है। बता दें, भारत निर्वाचन आयोग ने इस दिशा में सकारात्मक पहल की है। अब राज्य के मतदाताओं को स्पीड पोस्ट के माध्यम से फोटोयुक्त मतदाता पहचान पत्र उनके घर तक पहुंच जाएगा। भारत निर्वाचन आयोग के निर्देश के आलोक में सोमवार को झारखंड के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार एवं राज्य के पोस्ट मास्टर जनरल संजीव रंजन ने एमओयू पर हस्ताक्षर किया है। झारखंड सरकार का खजाना शराब के थोक भंडारण व लाइसेंस से 50 करोड़ भरा। झारखंड में थोक शराब की बिक्री के लिए लाइसेंस आवंटित किए जाने से राज्य को अब तक 50 करोड़ रुपए का राजस्व प्राप्त हो चुका है। राज्य में कुल जिलों की संख्या के डेढ़ से दो गुनी यानी न्यूनतम छत्तीस से अड़तालीस लाइसेंस देने का प्राविधान है। बता दें, अब तक राज्य में सिर्फ 24 को ही लाइसेंस आवंटित हुआ है। नियमानुसार विभाग अतिरिक्त नया लाइसेंस देने को बाध्य है, लेकिन इससे संबंधित मामला न्यायालय में लंबित होने के चलते इसकी प्रक्रिया रोकी गई है। झारखंड में जनजातीय विश्वविद्यालय की होगी स्थापना। झारखंड में जनजातीय विश्वविद्यालय की स्थापना होगी। इसका नाम पंडित रघुनाथ मुर्मू जनजातीय विश्वविद्यालय होगा। विश्वविद्यालय की स्थापना को लेकर विधेयक का प्रारूप तैयार है। झारखंड जनजातीय परामर्शदात्री समिति यानी झारखंड ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल की बैठक में जानकारी दी गई। बता दें, मुख्यमंत्री इसकी समीक्षा कर रहे थे। ड्यूटी से गायब तीन चिकित्सक बर्खास्त। झारखंड सरकार ने अनधिकृत रूप से ड्यूटी से अनुपस्थित रहने वाले तीन चिकित्सा पदाधिकारियों के विरुद्ध कड़ी कार्रवाई की है। ये सभी पलामू जिले के अलग अलग स्वास्थ्य केंद्र में तैनात थे। जिन चिकित्सकों पर कार्रवाई हुई है उनमें पलामू के विश्रामपुर स्थित सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में पदस्थापित डॉक्टर विकास कुमार, हरिहरगंज सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पलामू की डॉक्टर लवलीन पांडे तथा लेस्लीगंज सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में पदस्थापित डॉक्टर श्वेता कुमारी शामिल हैं। रांची के स्कूलों में उपस्थिति पर बंद का असर नहीं पड़ा। राजधानी के सरकारी और निजी स्कूलों में सोमवार को हुए भारत बंद का विद्यार्थियों की उपस्थिति पर विशेष असर नहीं पड़ा। डीपीएस रांची में कक्षा छः से दसवीं तक के विद्यार्थियों की उपस्थिति अस्सी प्रतिशत से अधिक रही। वहीं जिला स्कूल में कक्षा छः से बारहवीं तक में सामान्य दिनों की तरह पचास प्रतिशत से अधिक उपस्थिति रही। नगर निगम की अगली बैठक तीस को होगी। सोमवार को निगम सभा कक्ष में बुलाई गई नगर निगम बोर्ड की बैठक हंगामे की भेंट चढ़ गई। बता दें, दो घंटे ग्यारह मिनट के हंगामे व विरोध प्रदर्शन के बाद बैठक स्थगित कर दी गई। अब अगली बैठक के लिए तीस सितंबर की निर्धारित की गई है। मेयर डॉक्टर आशा लकड़ा ने नगर आयुक्त मुकेश कुमार के समक्ष इसकी घोषणा की। इससे पहले सोमवार को एक घंटे देर से शुरू हुए बोर्ड की बैठक में जमकर हंगामा हुआ।
रैबीज डे विशेष, प्रति माह चार हजार लोग ले रहे टीका। रैबीज और उसके रोकथाम को लेकर 28 सितंबर को विश्व रैबीज दिवस मनाया जाता है। इस साल रैबीज तथ्य डर नहीं के थीम पर मनाया जा रहा है। बता दें, लोगों से डर को खत्म करने और उन्हें तथ्यों के साथ सशक्त बनाने पर आधारित है। बता दें कि झारखंड में रैबीज के अधिकतर मामले कुत्ते काटने से आते हैं। बता दें कि राजधानी में प्रति माह चार हजार से अधिक लोग कुत्ता काटने की शिकायत के बाद एंटी रैबीज का टीका लेने पहुंचते हैं। खाद्य सामग्री बेचने वाले प्रतिष्ठानों को रसीद पर दर्ज करना होगा लाइसेंस नंबर। अक्टूबर महीने से रेस्टोरेंट, मिठाई की दुकानों सहित अन्य प्रतिष्ठानों से जनरेट होने वाले बिल पर F S S I number लिखना अनिवार्य होगा। ऐसा नहीं करने वाले पर नियम संगत कार्रवाई होगी। बता दें, ऐसा नहीं करने वाले पर कार्रवाई होगी, ऐसा आदेश एफ एस एस आई का है। अक्टूबर माह से इस नई व्यवस्था को लागू कर दिया जाएगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल के बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों से शेयर करना भूलें। साथ ही साथ आप शाम को प्रतिदिन संध्या समाचार पाँच बजे अपलोड होता है, उस वीडियो को देखना न भूलें। धन्यवाद।